ये थोड़ा सा नोट किया हुआ था सारा ब्रेस्ट का अपनी कॉपी पे ना, नोट्स बनाए हुए थे, तो मैंने कहा ये शेयर कर दूँ, यहीं से ये चीज़ें करनी है। फाइब्रोएडिनोमा का मॉर्फोलॉजी लिखी हुई है, ग्रॉस माइक्रोस्कोप, ठीक है, इस तरह से लिखनी होती है प्रॉफ में। वेरिएंट्स लिख दिया आपने, नीचे ये लिख दिया कॉम्प्लेक्स फाइब्रोएडिनोमा, इतनी बड़ी मॉर्फोलॉजी इतनी अच्छी से लिखोगे ना तो इंशाल्लाह बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। फिर ये ब्रेस्ट कार्सिनोमा के बारे में थोड़ा सा था, इसके साइंस लिखे हुए हैं, जीन्स कौन सी होती हैं, इसकी क्लासिफिकेशन है। ये नीचे इसका लिखा हुआ है कि इसकी जो न्यूक्लियर प्लियोमॉर्फिज्म, ट्यूब्यूल्स और माइटोटिक रेट, इसको भी हमने देखना है, स्टेजेस देखनी है इसकी, ठीक है। ये रिस्क फैक्टर्स मैंने लिखे हुए थे उसके गंदे से करके ना, ये वहाँ से दे के फिफ्टीन रिस्क फैक्टर्स उनको कंबाइंड वे में। और ये थोड़ा सा था। अच्छा, ये मैंने लिखा हुआ है कि जो दोनों नेगेटिव होते हैं ना, दोनों नेगेटिव हर टू बी और ई आर बी, इनमें बर्सा वन की म्यूटेशन होती है, यंग प्री मेनोपोजल वुमेन में होती हैं ये, ठीक है। और ये बाकी था, ये मैंने उसके बारे में लिखा हुआ था। अच्छा, ये क्रॉस मॉर्फोलॉजी है किसकी, ग्रॉस हिस्टोलॉजी किसकी है, इन्वेसिव डक्टल कार्सिनोमा की, ठीक है। प्रॉफ में आएगा तो ये चीज़ें लिखनी है इसके बारे में, इन्वेसिव डक्टल के बारे में। ये है डक्टल कार्सिनोमा इन्वेसिव की, आगे से further tubular mucinous medullary type, ठीक है। और इसके अलावा वो थी ना इन्फ्लामेटरी, उसमें तो वो थोड़ी सी चीज़ें थी वही लिखनी थी। और ये लोबुलर कार्सिनोमा इन सीटू की ग्रॉस और हिस्टोलॉजी, और नीचे ये जो है ना इन्वेसिव लोबुलर की है, ठीक हो गया, नज़र आ रहा है ना। उसके बाद ये वाला था, ई आर पॉजिटिव भी होते हैं कुछ कुछ जो हैं वो प्रोजेस्टेरोन भी होते हैं, उसको भी हम करते हैं। तो ल्यूमिनल ए और बी दो टाइप्स की हो जाती हैं। फिर हर टू पॉजिटिव है और टी एन बी सी है। T N B C means के ट्रिपल नेगेटिव ब्रेस्ट कैंसर है, तीनों नेगेटिव रिसेप्टर्स हैं। जब नेक्स्ट हमने जो करना है ना वो Paget's Disease है। Paget's Disease आपने एक बोन की भी पढ़ी होगी, ये वो वाली नहीं है, ये निप्पल की है, ठीक है। ये तो ख़तरे की बात है, मतलब रेड अलर्ट है आपको कि अगर आपको इचिंग हो रही है, रेडनेस हो रही है, डिस्क्वेमेशन हो रही है, क्रस्टिंग हो रही है, अल्सरेशन हो रही है अपनी इस ब्रेस्ट पे, वेमेन में भी और मैन में भी, दोनों में, ठीक है। मैन ज़्यादा खुश ना हो उनके अंदर भी बर्सा टू की म्यूटेशन हो सकती है, लेकिन यह है कि लेस कॉमन ही होती है। तो उसके अंदर क्या होता है, ये आपको रेड अलर्ट देगी कि अंदर जो है वो डक्टल कार्सिनोमा है, ठीक है, अटेंशन। और कहते हैं हाई सस्पिशन, अर्ली डायग्नोसिस और इम्प्रूव प्रोग्नोसिस। जितनी जल्दी हम इसको देखेंगे इन चीज़ों को और ट्रीट करेंगे उतना अच्छा प्रोग्नोसिस है, ठीक है, इस तरह से। अब Paget's Disease की हमने वही बात करनी है कि इसमें एक्चुअली क्या होगा Paget's Disease में।
कि ग्रॉसली हमें जो स्किन ऑफ निपल और एरियोला जो है ये किस तरह की मिल रही है, क्रस्टेड मिल रही है, फीजर्स मिल रहे हैं, क्रस्ट बने हुए हैं, फीजर्स हैं, अल्सरेशंस हैं, और अंदर से जो है ना फ्लूइड निकल रहा होता है, सीरो सीरस टाइप ना, इरोजन्स बनी होती हैं, ये सारा कुछ इस तरह की ब्रेस्ट नज़र आती है ग्रॉसली, ठीक है। और इसमें हमें क्या क्या मिल रहा होता है, सिम्टम्स क्या होते हैं इसके, इचिंग, ख़ारिश है, बर्निंग है निप्पल में, पेन है, सेंसिटिविटी इंक्रीज़ हुई हुई है, निप्पल जो है उसकी फ्लैटनेस हो गई है, येलो या ब्लडी डिस्चार्ज मिल रहा है, लंप मिल सकता है, ओनली वन ब्रेस्ट, ठीक है। ये सारे क्या हैं, Paget's Disease की चीज़ें हैं। ये पेजेट सेल्स इस तरह के हमें नज़र आते हैं with large nuclei, prominent nucleoli, cytoplasm is clear, ठीक है। और इन्फ्लामेटरी सेल्स हमें जो है वो मिल रहे होते हैं डर्मिस के अंदर। एपिडर्मिस में हमें पेजेट सेल मिल रहे हैं। ये आपकी बुक की फिगर है, इससे आपको ज़्यादा अच्छा क्लियर होगा। ये देखिए ये डक्ट्स हैं और अंदर क्या है, अंदर जाके क्या है, लोब्यूल लोब्यूल्स हैं, बाहर क्या है, निप्पल है, ठीक है। अब इसमें क्या नज़र आ रहा है एपिडर्मिस में, ये सारे सेल्स हैं, डक्टल कार्सिनोमा इन सीटू है, उसके सेल्स निकल निकल के एपिडर्मिस में चले गए हैं और वो पेजेट सेल्स हैं। किस तरह के पेयर हो रहे हैं, किस तरह के पेयर हो रहे हैं, न्यूक्लियस देखें उनका, न्यूक्लियस कैसा है इनका, हाइपरक्रोमेटिक है, हाइपरक्रोमेटिक न्यूक्लिया न्यूक्लियाई हैं, साइटोप्लाज्मिक हेलो है, मतलब कि बाकी सारा साइटोप्लाज्म जो है वो खाली है। न्यूक्लियस हमें बड़े हाइपरक्रोमेटिक मिल रहे हैं, साइटोप्लाज्मिक हेलो है, और सेल्स किस शेप के हैं, स्फेरिकल शेप के हैं, ठीक है। और जब इनको हम स्टेन करते हैं तो ये म्यूसी कार्माइन से स्टेन होते हैं सेल्स, ठीक है। और ये हमें एडिनो कार्सिनोमा लाइक सेल्स मिलते हैं। और skin lesions contains the Paget cells singly और इन स्मॉल क्लस्टर्स, कि हमें ये सिंगल सिंगल भी मिल सकते हैं, क्लस्टर्स की फॉर्म में भी मिल सकते हैं, ठीक है। एपिडर्मिस में they are larger than epidermal cells. ये एपिडर्मल सेल्स देखें छोटू छोटू से हैं और ये देखें पेजेट सेल्स कितने बड़े बड़े हैं। तो ये इनकी करेक्टरिस्टिक्स हैं कि स्किन स्किन पे हमें जो पेजेट सेल मिलते हैं वो सिंगल मिल सकते हैं, क्लस्टर्स की फॉर्म में मिल सकते हैं, एपिडर्मिस में मिलते हैं। ये एपिडर्मल सेल से लार्ज होते हैं, स्फेरिकल होते हैं, हाइपरक्रोमेटिक न्यूक्लियाई होते हैं। देखते जाएं उनकी पिक्चर माइंड में रखते जाएं, ठीक है। साइटोप्लाज्मिक हेलो है, म्यूसी कार्माइन से स्टेन होते हैं, एडिनो कार्सिनोमा लाइक सेल्स होते हैं। ये अंडरलाइंग ब्रेस्ट कंटेन्स इन्वेसिव, मतलब कि बाहर निपल में ये, ये क्रस्ट वगैरह फील हो रही हैं, लेकिन अंदर क्या है, छुपा हुआ कैंसर है, ठीक है। Underlying breast contains invasive and non invasive duct carcinoma. और ग्रॉसली मैंने आपको स्किन दिखा दी थी, ठीक है। तो ऊपर देखें redness, scaling, flaking of the nipple है और अंडरलाइंग इन्वेसिव डक्टल कार्सिनोमा छुपा हुआ है, ठीक है। वो डक्टल इन्वेसिव भी हो सकता है, नॉन इन्वेसिव भी होता है, लेकिन ज़्यादातर ये जो डक्टल कार्सिनोमा इन सीटू होता है ना, उसमें मोस्टली ये देखा जाता है। ये इसकी Paget's Disease की ग्रॉस और हिस्टोलॉजी है, ये भी नोट कर लें, इस तरह से पेपर में लिख दीजिएगा।
ये Paget's Disease का लिखा हुआ था, मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। ये वही फिगर है पेज Paget's Disease की। मैंने आपको बताया था ना कि जो प्री मीनोपॉजल वुमेन होती हैं उनमें दोनों नेगेटिव वाले कॉमन होते हैं। तो ये जो हर टू नेगेटिव और ई आर पॉजिटिव होते हैं ना, लो प्रोलिफ्रेशन वाले, ये ओल्डर वुमेन और मैन में ज़्यादा कॉमन होते हैं, ठीक है। हाई प्रोलिफ्रेशन वाले भी होते हैं लेकिन वो टेन परसेंट केसेस में होते हैं। ये टेबल देख लेते हैं। E R positive HER two negative जो पहली वाली टाइप थी उसमें ये होता है कि ये लो प्रोलिफ्रेशन वाले ज़्यादा होते हैं, हाई प्रोलिफ्रेशन वाले कम होते हैं, और ये ट्वेंटी परसेंट होते हैं, ये फिफ्टीन परसेंट होते हैं, ठीक है। उसके बाद इन स्पेशल हिस्टोलॉजिकल टाइप्स ये होती हैं कि वेल डिफ्रेंशिएटेड होते हैं। इसमें क्या होता है कि लोबुलर, ट्यूबुलर, म्यूसिनस इसमें आते हैं, प्योर ये पुअरली डिफ्रेंशिएटेड होते हैं, ये एपोक्राइन होते हैं, ये जो हर टू पॉजिटिव वाले होते हैं। और ये वाले मैंने आपको बताया थे मेड्यूलरी जो होते हैं, ये दोनों नेगेटिव वाले होते हैं जिनमें बर्सा वन की म्यूटेशन होती है, मेटाप्लास्टिक या सिक्रीटरी होते हैं, ठीक है। ये पुअरली डिफ्रेंशिएटेड है, इनमें ट्यूबुलर और म्यूसिनस आ जाती हैं जो पहली वाली टाइप है लो प्रोलिफ्रेशन वाली, और एपोक्राइन वाली जो है हर टू पॉजिटिव में है। टिपिकल पेशेंट ग्रुप्स जो होते हैं वो मैंने आपको बताया कि ओल्डर वुमेन और मेन जो होते हैं उनमें कैंसर्स कौन से होते हैं, हर टू पॉजिटिव और हर sorry E R positive HER two negative वाले, और बर्सा टू म्यूटेशन कैरियर्स जो हैं वो इसमें आएंगे हाई प्रोलिफ्रेशन वाले में। और यंग वुमेन में कौन से कॉमन है जी, ये दोनों, ठीक है। और बर्सा वन जो है ये इसमें आएगा ऑब्वियसली। मेटास्टेटिक पैटर्न देखें, सब में जो है बोन में मेटास्टेसिस ज़्यादा है, बोन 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 बोन, ठीक है। बाकी ये है कि यहाँ पे विजुअल और ब्रेन में ज़्यादा कॉमन है ये जो बर्सा वन की है। रिलैप्स में अगर देखें तो लेट होता है इसका, इसका इंटरमीडिएट होता है, और इसका लेस देन फाइव ईयर्स है, इसका लेस देन टेन ईयर्स है। ये है कंप्लीट रिस्पॉन्स टू कीमोथेरेपी जो होती है वो थर्टी परसेंट इसमें है, इन दोनों में, इसमें टेन से कम परसेंट है, इसमें टेन परसेंट तक है, और इसमें ई आर पॉजिटिव जो होते हैं उसमें फिफ्टीन परसेंट है, और ई आर जो नेगेटिव होंगे उसमें थर्टी परसेंट से ज़्यादा रिस्पॉन्स अच्छा होता है कीमोथेरेपी का। फिर वो बता रहे हैं कि जो दोनों ट्रिपल नेगेटिव होते हैं ना, उनमें क्या होता है कि प्रोलिफ्रेशन क्योंकि जल्दी जल्दी हो रही होती है ना, रैपिड ग्रोथ हो रही होती है, इस वजह से वो ज़्यादा जो है ना पैल्पेबल अच्छा मैस बनाते हैं। ये उन्होंने लिखा हुआ है यहाँ पे। और ये था, थोड़ी सी हम इसकी Staging कर देते हैं, Grading जो हमने करनी होती है ब्रेस्ट कैंसर की, ठीक है। On the basis of tubules formation, on the basis of nuclear polymorphism, on the basis of mitosis. तो सबसे पहले ग्रेड वन में हम देखेंगे तो सेल्स हमें क्लस्टर्स की फॉर्म में मिलेंगे, इकट्ठे मिल के रहेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या होंगे, कुछ क्लस्टर्स में होंगे लेकिन कुछ बिल्कुल ही अलहदा हो गए होंगे, ठीक है। लेकिन ग्रेड थ्री में क्या होते हैं, बिल्कुल ही वो अलग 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 अपनी मर्ज़ी से जहाँ दिल किया। तो सेल्स यहाँ पे क्या है, क्लस्टर्स की फॉर्म में होते हैं, यहाँ पे सिंगल होते हैं प्लस क्लस्टर्स की फॉर्म में होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे क्या होते हैं, सिर्फ सिंगल ही होते हैं। ये हो गया पहला। दूसरा आता है कि यहाँ पे अगर हम देखें पोलीमॉर्फिज्म, तो इसमें पोलीमॉर्फिज्म माइल्ड होती है, इसमें मॉडरेट होती है और इसमें मॉडरेट होगी और इसमें मार्क्ड पॉलीमॉर्फिज्म होगी, ठीक है। उसके बाद उसके बाद आता है कि न्यूक्लियर मार्जिन्स। तो न्यूक्लियर मार्जिन्स इसमें क्या है, न्यूक्लियस की जो मार्जिन्स हैं वो स्मूथ हैं, ठीक है। इसमें क्या हो रही हैं, अब इरेगुलर होना शुरू हो गई हैं। न्यूक्लियस की मार्जिन्स देखें किस तरह से इरेगुलर होना शुरू हो गई हैं और इधर तो बिल्कुल ही इरेगुलर है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं कि न्यूक्लियोलाई, तो न्यूक्लियोलाई इसमें क्या होते हैं, इनडिस्टिंक्ट होते हैं, समझ नहीं आ रहे होते किधर है न्यूक्लियोलाई, ठीक है, मतलब कि लेकिन यहाँ पे न्यूक्लियोलाई जो होते हैं वो थोड़े नोटिस होना नोटिसेबल होना शुरू हो जाते हैं और यहाँ पे क्या होते हैं, बिल्कुल प्रोमिनेंट न्यूक्लियोलाई हमें नज़र आ रहे होते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर हम क्रोमेटिन की बात करें तो यहाँ पे जो क्रोमेटिन होता है वो फाइन क्रोमेटिन होता है, ठीक है। फिर जो ग्रेड टू होता है उसमें ग्रेनुलर हो जाता है, ठीक है, और जो ग्रेड थ्री होता है ना उसमें कोर्स हो जाता है, कोर्स क्रोमेटिन, ठीक है। इसकी मैं आपको शेयर करती हूँ। तो आ, ये ये है Scarff Bloom Richardson grading on the basis of tubular formation, nuclear polymorphism, mitotic counts. ये ग्रेड्स हैं जो मैंने आपको बताए हैं, ये आपने याद कर लेने हैं। उसके बाद हम बात करते हैं, अच्छा तो ये नीचे लिखा हुआ है ट्यूबुलर डिफ्रेंशिएशन यहाँ पे 75 परसेंट से ज़्यादा होती है, यहाँ पे 10 परसेंट से ट्वेंटी सेवेंटी फाइव परसेंट होती है, यहाँ पे बिल्कुल ही ट्यूबुलर डिफ्रेंशिएशन ख़राब हो जाती है। न्यूक्लियर प्लियोमॉर्फिज्म की करेक्टरिस्टिक्स भी देख लें और माइटोटिक काउंट जो होता है यहाँ पे ज़्यादा हो जाएगा ग्रेड थ्री में, ठीक है। दूसरा हम बात करते हैं Prognostic वगैरह फैक्टर्स देखते हैं यहाँ से। अब खुद बताएं कि जो ब्रेस्ट कैंसर होगा उसके Prognostic Factors क्या होंगे ना, तो इन सीटू वर्सेस इन्वेसिव के इन्वेसिव कार्सिनोमा है या इन सीटू है उसके ऊपर डिपेंड करेगा हमारे कैंसर का डिस्टेंट मेटास्टेसिस कितनी है, लिम्फ नोड मेटास्टेसिस कितनी है, ट्यूमर साइज़ कितना है, ये टी एन एम Staging आ गई, ठीक है। लोकली एडवांस्ड डिजीज़ कितनी है, इन्फ्लामेटरी कार्सिनोमा तो नहीं है, इन्फ्लामेटरी कार्सिनोमा का बिल्कुल पुअर प्रोग्नोसिस होता है। लिम्फोवेस्कुलर इन्वेजन कितनी है, हिस्टोलॉजिकल टाइप क्या है, हिस्टोलॉजिकल ग्रेड क्या है, प्रोलिफ्रेशन कितनी है, कितने कौन कौन से रिसेप्टर्स एक्सप्रेस कर रहा है, कौन से रिसेप्टर्स एक्सप्रेस कर रहा है, ई आर है, पी आर है या एच एच ई आर है, इस पर सब Prognostic Factors हैं। हमारी ट्यूमर की Staging क्या है जो हमने डिस्कस की है, ठीक है। अब वो हाँ, जो होंगे ये कि T T N M Staging अगर हम करें इसकी तो वो इस तरह से होगी कि सबसे पहले हम जो है T one, T two, T three, T four करते हैं। टी वन जो होगी ना उसमें जो हमारा ब्रेस्ट कैंसर का लीजन होगी वो टू सेंटीमीटर से कम होगी, फिर टू टू फाइव सेंटीमीटर होगी, फिर फाइव सेंटीमीटर से जो है ज़्यादा हो जाएगी और फिर हमारा कैंसर जो है टी फोर में कहाँ चला जाएगा, पीछे मैंने बताया था चेस्ट वॉल में चला जाएगा पेक्टोरलिस मेजर को क्रॉस करके, और ये आगे की तरफ स्किन की तरफ आ जाएगा, ठीक है। तो ये हो गई T T N M Staging. फिर एन ज़ीरो में हमें कोई लिम्फ नोड नहीं मिलता, ठीक है, एन वन में जो है इप्सीलेटरल एक साइड का एक्सिलरी लिम्फ नोड मिलता है और वो मूवेबल होता है, मूवेबल लिम्फ नोड होता है। लेकिन एन टू में क्या होता है कि वो फिक्स हो जाता है, ठीक है, फिक्स जो है वो हमारे हो जाता है। इसमें क्या था, मूवेबल था, ठीक है, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा, मूव नहीं करेगा। और एन थ्री में क्या होगा कि हमारे इंटरनल मेमोरी वाले भी लिम्फ नोड्स इन्वॉल्व हो जाएंगे, ऊपर सुप्रा क्लेविकुलर वाले भी सारे लिम्फ नोड्स इन्वॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। तो ये है। और मेटास्टेसिस का आपको पता ही है कि सबसे पहले एम ज़ीरो होगी जिसमें मेटास्टेसिस नहीं होगी, और फिर एम वन होगी जिसमें मेटास्टेसिस जो है वो दूर चली जाएगी, ठीक है। तो ये इसके ऊपर ये Staging लिखी हुई है, ये आपने देख लेनी है इसी तरह टी एन एम Staging, ठीक है। ये Prognostic Factors भी हमने डिस्कस कर लिए। तो ये एक वही वाली है जिसमें Grading हम करते हैं ना, ग्रेड्स, इसको हम कहते हैं नोटिंग हैंग नोटिंगहैम हिस्टोलॉजिकल स्कोर देते हैं हम। तो ये वही Prognostic और Predictive Factors हैं, वो बता रहे हैं कि ब्रेस्ट कैंसर का आउटकम डिपेंड करता है उसकी बायोलॉजिकल फीचर्स पे, उसकी मॉलिक्यूलर हिस्टोलॉजिकल टाइप पे, उसकी एक्सटेंट कि उसकी स्टेज क्या है, ठीक है, at the time of diagnosis. और जो हमारे डिस्टेंट मेटास्टेसिस कर चुके होते हैं और जो इन्फ्लेमेटरी कार्सिनोमा होता है, इनकी पुअर प्रोग्नोसिस होती है। वही है कि invasive carcinoma versus carcinoma in situ कौन सा कैंसर है, डिस्टेंट मेटास्टेसिस कितनी है, लिम्फ नोड मेटास्टेसिस जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट Prognostic Factor है for the invasive carcinoma in the absence of distant metastasis. फिर मेल ब्रेस्ट कैंसर का भी थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं कि इसके रिस्क फैक्टर्स तकरीबन वही होते हैं, age, first degree relatives, breast cancer, exposure to the exogenous estrogens, ionizing radiations, infertility, obesity, benign breast disease, ठीक है, और residency in the western countries. Germline mutation मैंने आपको बता दी थी बर्सा टू में आती है और कभी कभार बर्सा वन में भी होती है, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं होती। उसके बाद वही बता रहे हैं कि ब्रेस्ट ज़्यादातर जो मेल के कैंसर्स होते हैं वो निप्पल के पास होते हैं, इस वजह से मेल के जो कैंसर्स होते हैं ब्रेस्ट कैंसर्स वो पैल्पेबल सब एरियोलर मैस बना देते हैं two to three centimetres in size का, तो इस वजह से अर्ली डायग्नोसिस हो जाती है इसकी। ये वही वाली Staging जो मैंने आपको बताई थी, वन टू थ्री फोर। और ज़ीरो में क्या होगा, in situ carcinoma in situ होगी, कोई मेटास्टेसिस नहीं होगी। लिम्फ नोड्स में डिस्टेंट मेटास्टेसिस जो है, डिस्टेंट मेटास्टेसिस देखिए यहाँ तक एबसेंट है, फोर्थ स्टेज पे जाकर डिस्टेंट मेटास्टेसिस हो रही है, ठीक है। और बाकी ये है कि टू सेंटीमीटर से कम है, टू सेंटीमीटर से फाइव सेंटीमीटर तक है, फिर फाइव सेंटीमीटर से ज़्यादा हो गया, फिर वो दूर चला गया, यही वाला था ना। और इसी में भी यही था कि वन में बिल्कुल भी कुछ नहीं था, फिर दूसरे में क्या है कि वन से थ्री पॉजिटिव लिम्फ नोड्स होते हैं, और तीसरे में क्या होते हैं कि नेगेटिव और पॉजिटिव लिम्फ नोड्स होते हैं, और फोर से ज़्यादा हो जाते हैं। और फिर यहाँ पे क्या है कि लिम्फ नोड्स वो वो जो मैंने आपको बताई है ना, वो वो वाली कर लीजिएगा। और ये कौन सी है, American Joint Committee on Cancer and Union Center की कैंसर Staging। और बाकी ये लिखा हुआ है हिस्टोलॉजिकल ग्रेड क्या है जो हमने किया था, प्रोलिफ्रेशन कितनी है, estrogen progesterone receptors, HER two receptors, ठीक है, ये सारे।
ये की कॉन्सेप्ट इसके देख लेते हैं कि डक्टल कार्सिनोमा जो है इसको हम लोकली समझ के ट्रीट कर रहे होते हैं, और जो ये होता है लोबुलार, ये होता है बायलेटरल, इसका जो है बायलेटरल रिस्क होता है, ये हमने देखा था। इसकी मॉलिकुलर सब टाइप्स होती हैं जो हमने देखी थी, और इसके अलावा मॉलिकुलर टाइप्स जो है इंपॉर्टेंट क्लिनिकल, बायोलॉजिकल और थेरेप्यूटिक एसोसिएशंस होती हैं जो हमने देखी थी, हर टू वगैरह। और स्पेशल हिस्टोलॉजिकल टाइप्स जो होती हैं, distinct pathways of tumorigenesis are providing additional clues linking the biological changes to clinical behaviour. Prognosis dependent होता है बायोलॉजिकल टाइप पे, हिस्टोलॉजिकल टाइप पे, एक्सटेंट पे, at the type of diagnosis. हमने देखा था effective treatment requires both local and systemic control of the disease. Improvement in the treatment are being made as new targeted therapies are being developed and response to the treatment is better understood. Intralobular stroma वाले ट्यूमर्स हमने देखे थे ना, फाइब्रोएडिनोमा था और Phyllodes Tumor था। इंटरलोबुलर में कौन से होते हैं? We have the lipomas and angiosarcomas. यहाँ पे वो बता रहे हैं कि सूडो एंजियोमेटस स्ट्रोमल हाइपरप्लेसिया हो सकता है, मायोफाइब्रोब्लास्टोमास हो सकते हैं, फाइब्रस ट्यूमर्स हो सकते हैं। अब जो फाइब्रोएडिनोमा का थोड़ा सा डिफरेंस है ना फाइलोइड से, वो देख लेते हैं। फाइब्रोएडिनोमा जो था ना वो प्री मीनोपॉजल में हो रहा था, ये पोस्ट मीनोपॉजल वुमेन में होता है और बहुत मतलब लेट जाके होता है ना, ten to twenty years late the peak age for the fibroadenomas, मतलब पोस्ट मीनोपॉजल होता है। फाइब्रोएडिनोमा में ना कैंसर का इतना रिस्क जो है वो नहीं होता, ठीक है, वो ज़्यादातर बिनाइन होते हैं। लेकिन जो Phyllodes Tumors होते हैं ना, इनमें कैंसर का रिस्क ज़्यादा होता है। और दूसरा ये कि इसके अंदर जो है ये, ये भी इंट्रालोबुलर स्ट्रोमा में पैदा होता है, लेकिन ये बात होती है कि इसमें ना फाइब्रस कंपोनेंट ज़्यादा होता है, फाइब्रस कंपोनेंट ज़्यादा होता है, ठीक है। और इसमें फाइब्रस कंपोनेंट की ओवरग्रोथ हो जाती है, जिसकी वजह से इसमें लीफ लाइक प्रोजेक्शंस आते हैं जो कि हमें बायोप्सी में नज़र आते हैं, ठीक है। ये इसकी करेक्टरिस्टिक चीज़ें थी। कभी कभार इसको हम जो नाम देते हैं सिस्टोसार्कोमा फाइलॉइड्स देते हैं। इसकी मॉर्फोलॉजी में भी आप यही देखेंगे कि लीफ लाइक, फाइलॉइड्स का मतलब होता है लीफ लाइक होना, ठीक है। बुलस प्रोट्रूजन्स होती हैं क्योंकि प्रोलिफरेटिंग स्ट्रोमा होता है जो कवर्ड होता है बाय the epithelium, और सिस्टिक स्पेस में जो है ना कि इसकी प्रोट्रूजन्स हो रही होती हैं, ठीक है, लीफ लाइक, ऐसे लीफ लाइक होता है, ठीक है। और ये किस तरह से फाइब्रोएडिनोमा से डिफ्रेंशिएट होता है on the basis of high cellularity, higher mitotic rate, nuclear pleomorphism, stromal overgrowth, infiltrating borders borders. ये आपको नज़र आ रहा है Phyllodes Tumor, leaf like projections हैं इसकी, ठीक है। और इसमें क्या होता है, स्ट्रोमल सेलुलरिटी ओवरग्रोथ बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से ये लीफ लाइक बन जाता है। इसके अलावा जो एंजियोसार्कोमा है हमारी ब्रेस्ट का, स्पोरेडिक होता है, कॉम्प्लिकेशन ऑफ थेरेपी पे राइज होता है। मोस्ट स्पोरेडिक जो होते हैं वो यंग वुमेन में होते हैं और हाई ग्रेड के होते हैं, पुअर प्रोग्नोसिस के होते हैं। और ये कहाँ थे? इंटरलोबुलर स्ट्रोमा में। फिर अदर मैलिग्नेंट ट्यूमर जो है इनमें नॉन हॉजकिन लिम्फोमा है, बर्किट लिम्फोमा है, और इसके अलावा we have the मेलिग्नेंट ट्यूमर स्किन से और डर्मिस से आते हैं। और इसके अलावा बता रहे हैं कि मेटास्टेसिस जो ब्रेस्ट पे होती है रेयर होती है, लेकिन अगर आए तो मेलानोमास और ओवरियन कैंसर से आती है। और इंटरलोबुलर स्ट्रोमा में कौन कौन से थे? Myofibroblastoma, lipomas, fibromatosis, familial adenomatous polyposis. आपको याद है वो जो गार्डनर सिंड्रोम के साथ एसोसिएटेड होता था, जीआईटी में हमने पढ़ा था, उसके साथ ये एसोसिएटेड होते हैं ये as a part of breast cancer. Stromal lesions and other malignant tumours में ये लिखा हुआ है कि इंट्रालोबुलर जो होते हैं ये बायोफेसिक ट्यूमर्स होते हैं, fibroadenoma and the phyllodes tumour. Fibroadenomas most common benign tumours हैं और जो इंटरलोबुलर के हैं उनके अंदर स्ट्रोमल सेल्स होते हैं, consist of only the stromal cells, उसमें बिनाइन भी होते हैं मेलिग्नेंट भी होते हैं। और एंजियोसार्कोमा उनमें से मोस्ट मेलिग्नेंसी होती है उसकी, और स्पोरेडिक होता है और उसकी आपने देखें पुअर प्रोग्नोसिस होती है और एसोसिएट द रेडिएशन एक्सपोजर और द लिम्फेडिनोमा। और मेलिग्नेंट ट्यूमर जो हैं इंटरलोबुलर स्ट्रोमा के, उसमें एंजियोसार्कोमा है, रेब्डोमायोसार्कोमा, लाइपोसार्कोमा, लियोमायोसार्कोमा, कॉन्ड्रोसार्कोमा, ऑस्टियोसार्कोमा। मतलब एक बोन है, कार्टिलेज है, ठीक है, और फैट है, ब्लड वेसल है, ठीक है, मसल है, इसमें की चीज़ों के मेलिग्नेंट ट्यूमर्स बने हुए हैं। अच्छा, आप मुझे बता दें ये जो बाकी पीछे वाला चैप्टर रह गया है मेलिग्नेंट कैंसर वाला, वो अगर पढ़ना है तो वो भी मैं एक दफ़ा रीड आउट कर देती हूँ आपके लिए, तो मुझे कमेंट्स में बता दें, ठीक है। वैसे इतना ही था इम्पोर्टेंट जो हमने पढ़ना था।